नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल पे। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं कंपैरिजन और रिव्यू आप दोनों मान सकते हैं सौरभ कुमार चौबे की प्राचीन भारत की इससे पिछला संस्करण जो लगभग 9 महीने 10 महीने पहले आया था, और एक ये जो नया संस्करण जो ग्रीन वाला है ये नया संस्करण है। तो इसमें क्या बदलाव किए गए हैं, किन एग्जाम्स के लिए किताब इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। पेज साइज़ की मैं बात करूं तो पहले जो किताब आती थी उसके अंदर 732 पेज थे। ये किताब यदि आप देखेंगे तो इसमें 732 पेज हैं, और नई वाली यदि आप किताब देखेंगे तो इस किताब के अंदर आपको 728 पेज मिलेंगे, 728 पेज। और आप साइज़ भी देखेंगे तो लेंथ इनकी ऑलमोस्ट सेम है। विड्थ में आप बात करेंगे तो नई वाली किताब है वो थोड़ी सी आपको विड्थ में थोड़ी कम लगेगी, इससे मतलब थोड़ी साइज़ इसकी छोटी लग रही है। पेज भी चार कम है, तो फिर ये नया संस्करण कैसे हुआ, ये दिमाग में आपके ज़रूर प्रश्न आ रहा होगा। तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। एक दो इसमें परिशिष्ट में टॉपिक भी एक्स्ट्रा दिए गए हैं, फिर भी ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा इसलिए कि चौड़ाई का तो कोई इफेक्ट इसके अंदर बचा नहीं। चौड़ाई का इफेक्ट इसलिए नहीं बचा क्योंकि इन्होंने दोनों तरफ से और ऊपर से थोड़ा सा मार्जिन कम कर दिया है। मार्जिन कम करने के कारण वो चौड़ाई वाला तो है नहीं। पेज चार कम कैसे हुए हैं? पहले आप देखते थे कि पुराने वाली किताब में आपने देखा कि टॉपिक के बाद में, ज़्यादातर टॉपिक के बाद में आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, किसी में तीस, किसी में पैंतीस, किसी में पचास, इस प्रकार से। तो वो जो क्वेश्चन के पेज थे तकरीबन 80 पेज थे, वो इन्होंने हटा दिए हैं। यानी आपको नई किताब के अंदर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हर टॉपिक के बाद में दिए जाते थे वो नहीं दिए गए हैं। उसके कारण ये थोड़ी अपडेट होने के बावजूद भी इसमें चार पेज कम है। तो ये क्लियर हो गया। प्राइसिंग की बात करें तो इसका एमआरपी तो आपको 500 से ऊपर दिखेगा, 575 है, लेकिन ऑनलाइन आप देखेंगे तो 430, 440, 450 और उसमें डिलीवरी चार्जेस आपके ऐड हो जाते हैं। तो ये लगभग फिर आपको 450 से 500 के बीच में आपको पड़ती है। ऑफलाइन मार्केट में इसका रेट हो सकता है कम हो, उत्तर प्रदेश में जहाँ से हो, ये पब्लिश हो रही है तो वहाँ और थोड़ा कम हो सकता है। मुझे ऑफलाइन मार्केट का इसका ज़्यादा जानकारी नहीं है। अब मैं इसका इंडेक्स की बात करूँ, पूरे आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर क्या कुछ चेंजेस हुए हैं। ये देखिए आपका ये इंडेक्स है और पहले वाली का ये इंडेक्स है। इस इंडेक्स में आपको 20 टॉपिक दिखेंगे, इसके अंदर भी आपको 20 टॉपिक दिखेंगे। थोड़ा खुला खुला लिख दिया है इंडेक्स इस बार से। ये टॉपिक आपको 20 के 20 सेम के सेम दिखेंगे, इसमें कोई अंतर नहीं है। बस यही है कि इसके अंदर जो एक आ, संगम वंश है उसका थोड़ा सा क्रम चेंज किया है, उसको थोड़ा सा आ, नीचे ले गए और इसमें थोड़ा सा पहले ऊपर की तरफ दिया हुआ था। बाकी टॉपिक वही है 20 के 20। परिशिष्ट में आप देखेंगे तो परिशिष्ट में आपको कुछ नए टॉपिक देखने को मिल सकते हैं, जैसे सभ्यता और संस्कृति, लेकिन ये एक दो पेज का है, इसमें कुछ कुछ भी विशेष नहीं है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात आपको नहीं है। बाकी ये टॉपिक आपके थे ही। प्राचीन भारत में गुहा स्थापत्य का ये आधा पेज है, एक पौना पेज के करीब थोड़ा सा मैटर है, ये एक इन्होंने एक अलग बना दिया। यहाँ टॉपिक आपको पिछली वाली में तेईस दिख रहे थे, यहाँ पे सत्ताईस दिखेंगे। एक इन्होंने जो प्राचीन भारत में कांस्य कला और मृण मूर्ति कला है ये एक साथ लिख रखा था, अब की बार इसको दो टॉपिक में इसको डिवाइड कर दिया है। और इसके अलावा एक इसमें दिया गया है कालक्रम का, पेज नंबर छः सौ उनहत्तर से छः सौ पचहत्तर पर घटनाओं का कालक्रम इन्होंने दिया है। तो पाँच चार पेज के अंदर, क्योंकि कालक्रम से संबंधित काफ़ी सारे प्रश्न आजकल आते हैं, तो इसलिए इन्होंने कालक्रम का दिया है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखिए घटनाओं का कालक्रम, यहाँ पर इस प्रकार से इन्होंने ये घटनाओं का कालक्रम दिया है। ये बस ये इतना मैटर है, चार पेज के करीब का। अब इसमें हम मैं टॉपिक में आपको दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि कोई अतिरिक्त टॉपिक, कोई ज़्यादा विशेष वाली बात इसके अंदर नहीं है, वही है क्योंकि पहले से भी ये लगभग सारे टॉपिक्स को कवर कर रही थी। अब मैं पुरानी वाली को साइड में कर देता हूँ और नई में हम बात करते हैं कि किस प्रकार से इसमें टॉपिक्स में बदलाव हुआ है। जैसे प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत है, तो ये जो मैंने पिंक कलर में हाईलाइटर का इस्तेमाल किया है, ये ये दिखाने के लिए किया है कुछ टॉपिक्स के अंदर कि आपको पता चल जाए, आपको एक सही आइडिया हो जाए कि कितना बदलाव हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर जोड़ी गई हैं, बात और क्या कुछ इसमें क्यों जोड़ी गई हैं इस बात के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। आप देख लीजिए, पूरी किताब तो ऐसे नहीं दिखाई जा सकती और ना ही पूरी किताब का एक एक पॉइंट मैच किया जा सकता है, क्योंकि फिर उसमें तो एक वीक तो कम से कम ज़रूर लग जाएगा। तो एक वीक एक किताब को कंपेयर करने के लिए दिया नहीं जा सकता क्योंकि और भी काम करने होते हैं। लेकिन आपको एक आइडिया हो जाएगा, मैंने हर प्रकार के टॉपिक में से इसको कंपेयर किया है। यहाँ पर ये जो आपको दिख रहे हैं, ये जो मैंने यूज किया है हाईलाइटर, ये ये आपको सब वो दिखेंगे जो कि चेंजेज हुए हैं, जो नया कुछ आया है वो इसके अंदर आया है। इसमें मुझे ज़्यादातर तो ये देखने को मिला, कई जगह एनसीईआरटी फैक्ट मुझे देखने को मिले। वो ऐसा भी हो सकता है हो सकता है लेखक ने एनसीईआरटी से डायरेक्ट लिए हों, या जैसे net जेआरएफ में इत्यादि में कई जगह प्रश्न पूछे जाते हैं, बीपीएससी में पूछ लिए जाते हैं, तो उनमें से उन्होंने वो पॉइंट उठा के और उसके अंदर ऐड कर दिया एक एक दो दो लाइन, या एनसीईआरटी देख के उन्होंने किया होगा तो वो जानते हैं। इसके अलावा जो पिछले आठ दस महीनों के दौरान जो परीक्षाएं हुई हैं, भले ही वो नेट का पेपर हुआ हो दो एक बार, या और परीक्षाएं हुई हैं कहीं असिस्टेंट प्रोफेसर की, कहीं पीजीटी की, तो उसमें जो भी कुछ नया फैक्ट मिला है, क्योंकि मैं देख रहा था कि प्रश्न पत्रों के हिसाब से मुझे लगा कि उस एग्जाम में आया हुआ है इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है, इस टाइप से उन्होंने कई जगह लिखा है। और, और भी उन्होंने कुछ और सोर्सेज फॉलो किए होंगे, जिसमें से एक मेजर सोर्स मुझे निश्चित रूप से दिखाई दे रहा है, उपेंद्र सिंह का जो नया एडिशन आया था, ये जो उपेंद्र सिंह वाली किताब थी, नया एडिशन था, तो ये नए एडिशन में और पुराने एडिशन की भी कई बातें जो इसके अंदर नहीं थी और नेट इत्यादि में प्रश्न पूछे गए उसमें से, तो वो इन्होंने यहाँ पर ऐड करने का प्रयास किया है। तो ये इस प्रकार की आपको कहीं बिल्कुल कम मिलेगा, कहीं पे आपको थोड़ा सी ज़्यादा लाइन ऐड कर की हुई मिल जाएंगी। कोई ज़्यादा इतना भी ये मुझे नहीं लग रहा कि, क्योंकि पुरानी किताब जिनके पास है उन्होंने लगभग नौ महीने पहले इसका एडिशन आया था, तो इतने जल्दी विद्यार्थी चेंज करना भी बार बार थोड़ा पैसे के भी इशू रहता है। लेकिन कई टॉपिक में कुछ इंपॉर्टेंट, बस इसी में यही है कि जो पीछे एग्ज़ाम्स हुए हैं और उनका जो मैटर है, जिनमें कोई जो अलग चीज़ आई है इस किताब से, वो उन्होंने ऐड करने का प्रयास किया है और एक दो सोर्सेज इन्होंने और यूज़ किए होंगे। लेकिन देखिए यहाँ पर जैसे इस पेज में आप देखेंगे तो ये सिग्निफिकेंट है, मतलब ये पता चलता है कि यहाँ हाँ काफ़ी कुछ मैटर ऐड किया है।
तो इसी प्रकार से इसके अंदर दिया गया है। मैंने देखो ये सारा यहाँ पे चेक किया था, नई और पुरानी को दोनों को साइड बाई साइड रख के। फिर उसके बाद में देखो ये टॉपिक नंबर दो आपका पाषाण काल, इसमें देखिए रॉबर्ट ब्रूस फुट में काफ़ी मैटर ऐड था। फिर यहाँ पर मानव के उद्भव और विकास में ये कि होमो नलेडी का एक्स्ट्रा ऐड किया गया है, ये कुछ बातें हैं देखो। फिर यहाँ पर नहीं है। फिर यहाँ पर देखो इन्होंने ये जो है दो लाख से दस हज़ार ईस्वी पूर्व, पहले इन्होंने यहाँ छः लाख लिख रखा था। और ये अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग मिलता है, इसमें कोई लेखकों का भी कोई वो बात नहीं है कि लेखक ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आप अलग अलग सोर्सेज की ऑथेंटिक किताबों में भी देखेंगे तो भी कहीं दो लाख, कहीं छः लाख से, कहीं बीस लाख से, कहीं दस लाख से, ऐसे अलग अलग शुरू किया हुआ है। तो यहाँ इन्होंने ये चेंज किया है। देखिए यहाँ पहले शायद छः लाख था, इसमें यहाँ पैंतीस लिख रखा था, इन्होंने तीस लिख रखा था, तो मैच भी नहीं हो रहा था, तो ये चालीस चालीस कर दिया यहाँ पर इन्होंने। लेकिन ये इन, इन्होंने जहाँ आगे कहीं पर भी ज़रूरत पड़ी, जैसे इसी टॉपिक में आगे जब आएगा तो यहाँ पर ये करना भूल गए, पैंतीस ही छोड़ दिया, इसको चालीस नहीं किया। इसके अलावा जब इसका आप कालक्रम भी देखेंगे, जैसे कालक्रम आपको दिखाऊं तो यहाँ देखिए इन्होंने बीस लाख से शुरू कर दिया, यहाँ यहाँ फिर वापस छः लाख से शुरू कर दिया, वहाँ पीछे ये दो लाख से शुरू कर रहे हैं, फिर यहाँ पैंतीस रख दिया, पीछे इन्होंने चेंज करके चालीस किया है, यहाँ बारह हज़ार लिखा है, वहाँ शायद दस हज़ार इस प्रकार से लिखा है। तो मैं ये मानता हूँ कि अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग है, लेकिन एक ही लेखक की किताब है तो उसको आगे और पीछे के पेज में थोड़ा सा, हालांकि इतने बड़े किताब में ध्यान नहीं रहता मैं मानता हूँ, लेकिन मेरा पॉइंट आउट करने का ये है कि इसी में किताब में आपको दो तीन जगह डिफरेंट डिफरेंट डेट्स देखने को मिल जाती हैं। यहाँ इसको कम से कम मैच कर देना चाहिए था। इसी कालक्रम में मैं जब आगे देखता हूँ तो जैसे मौर्य साम्राज्य का अंत एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में लिखा है, चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण तीन सौ बाईस और तीन सौ इक्कीस। हाँ, इसमें डिफरेंसेस हैं किताबों के अंदर, तीन सौ बाईस, तीन सौ इक्कीस, तीन सौ चौबीस अलग अलग मिलते हैं और किसी को भी पूर्णतः सत्य हम नहीं मान सकते। लेकिन जैसे पीछे अभी शायद नेट में आया था कि किस में आया था, एक क्वेश्चन आया था, उसमें उन्होंने एक स्टेटमेंट लिख रखा था, चार स्टेटमेंट से उन्होंने उन्होंने एक सौ पचासी लिख रखा था, तो यहाँ इन्होंने एक सौ पचासी लिखा है, यहाँ तीन सौ बाईस या इक्कीस। लेकिन इसी में जब यहाँ इनका जो टॉपिक है मौर्य वाला, उसके अंदर जैसे ये मौर्य वंश है, यहाँ ये तीन सौ बाईस लिखते हैं, यहाँ ये तीन सौ बाईस लिखते हैं, एक सौ चौरासी ईस्वी पूर्व लिखते हैं, आगे जाके एक सौ पचासी कर रहे हैं, तो ये थोड़ा सा मैच हो जाना चाहिए था। हालांकि ये कोई बहुत कोई इशू नहीं है, मतलब नेग्लिजिबल है ये, क्योंकि ये तो आप अलग अलग सोर्सेज पढ़ोगे तो उसमें अलग अलग मिलता है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना चाहिए। ध्यान क्या रखना है, जैसे आप एक सौ चौरासी रटो मत इसको, इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि ये डेट है वो अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग मेंशन है। अब इस जैसे आपने एक सौ चौरासी पढ़ लिया, वो स्टेटमेंट एक सौ पचासी का दे रखा है, तो उसको देखकर आप गलत न माने, क्योंकि कई विद्यार्थी ऐसा कर देते हैं, एक ही सोर्स पढ़ा उनको लगा कि एक सौ चौरासी होता है, वहाँ एक सौ पचासी लिख रखा है, तो वो सोच देंगे ये कथन गलत है, फिर उनका पूरा आंसर गलत हो जाता है। तो थोड़ा सा इसलिए मैं इसको पॉइंट आउट कर रहा हूँ, ये डेट तो कई बार आ भी जाती है इस टाइप से। तो ये मैं आपको दिखा रहा था। इसके बाद में जैसे पाषाण काल के अंदर किस प्रकार से टॉपिक चेंज हुए हैं। साथ साथ में हम बात कर लेते हैं परीक्षाओं की। तो परीक्षाओं के अंदर पीजीटी का एग्ज़ाम है उससे नीचे के लेवल में तो टीजीटी इत्यादि के लिए तो आप नहीं पढ़ सकते इतनी भारी भरकम किताब, लेकिन पीजीटी का एग्ज़ाम है, असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है, net जेआरएफ के एग्ज़ाम में, हालांकि net जेआरएफ का आप जब आप पेपर देखोगे तो आपको प्रथम दृष्टया पेपर देखने में ऐसा लगेगा कि ये कहाँ से पूछ रहे हैं, हमारी किताबों में तो लग नहीं रहा, क्योंकि उसका तीस चालीस परसेंट मैटर ऐसा होता है कि उसमें आपको अलग अलग टाइप के स्टेटमेंट और इस टाइप से दिए हुए मिलते हैं कि वो आप कोई भी बुक फॉलो करोगे आपको उसमें ये हमेशा फील होगा कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर बाकी रह ही जाता है और उसको कोई भी किताब कवर नहीं कर सकती, क्योंकि वो बहुत बहुत अलग अलग टाइप के सोर्स यूज़ करते हैं। तो ये इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा था। तो यहाँ पर मैंने ये दो टॉपिक पूरे मिलाए, फिर मैंने ये हड़प्पा वाला इसमें पूरा मैच नहीं कर पाया मैं, क्योंकि फिर देखो हर टॉपिक के अंदर और ऐसे लाइन बाय लाइन मिलाएं तो फिर ये बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है फिर, है ना, इतना तो कोई कर ही नहीं सकता। फिर यहाँ पर देखो ये जो खारवेल वाला है, उड़ीसा वाला, फिर ये वाकाटक वंश है, इसमें देखो ये सिग्निफिकेंट मान सकते हैं, इसमें इतना जब तीन चार एडिशन के बाद में इतना ऐड होता है तो ये अच्छा ऐड किया हुआ है, ये देख सकते हो काफ़ी काफ़ी ऐड है इसके अंदर। यहाँ ये एक आध लाइन का कोई ज़्यादा इशू नहीं रहता। फिर देखिए यहाँ तो कई टॉपिक में आपको ये फील ज़रूर होगा, मतलब अपडेट नाम का अपडेट नहीं है। कई बार तो मैं क्या देखता हूँ कि बिल्कुल ही एक आध लाइन कहीं पे ऐड होती है, इस बार इसके अंदर ठीक ठाक अपडेट इसके अंदर दिया गया है, क्योंकि मैं कह रहा हूँ कि आपको जो एटी पेजेस थे आप चार पेज कम भी कर दोगे तो कम से कम सेवेंटी फाइव पेज का इसमें मैटर इन्होंने बढ़ाया है कहीं से, और वो हो सकता है कहीं आपने थोड़ा इधर उधर कर दिया, लेकिन कम से कम भी आपका पाँच से दस परसेंट के बीच में आपको चेंजेस इसमें देखने को मिलते हैं। और अब जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे चोल साम्राज्य का एक टॉपिक है, इसके अंदर क्या साउथ इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, इसके अंदर आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारा मैटर लिखा है इनके सोर्सेज के अंदर, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए प्रशासन के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हैं, ये देखिए, तो ये इस टाइप से इन्होंने चीज़ें लिखी हैं और काफ़ी सारे चेंज भी हुए जैसे मैंने आपको बताया। और ये कालक्रम का थोड़ा सा ऐड किया था, एक मैंने आज मैंने बताया टॉपिक और थोड़ा सा ऐड किया था इन्होंने। तो कुल मिला के बात यह है कि बदलाव तो हुए हैं इस किताब के अंदर, कुछ भी कहें आप इसके अंदर बदलाव तो उन्होंने किए हैं, लेकिन बहुत जल्दी आ गया। इसके कारण विद्यार्थी, मेरे पास कई विद्यार्थियों का मैसेज आया कि सर मैं तो अभी लाया था, क्योंकि नौ महीने पहले आया था, किसी ने अभी दो महीने पहले खरीदी, किसी ने चार महीने पहले खरीदी, तो वो मैं आपका इशू समझ सकता हूँ। हालांकि लेखक का अपना हो सकता है, क्योंकि इन्होंने हो सकता है कि कोई दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार जो भी इनकी नंबर थे बुक के वो उन्होंने छपवाए होंगे, वो ख़त्म हो गया, तो उन्होंने सोचा होगा कि अब जब दूसरा लोड छपवाएँ तो उससे पहले उसमें अमेंडमेंट कर देते हैं, कुछ सुधार कर देते हैं, कोई नए फैक्ट ध्यान में आए हैं वो ऐड कर देते हैं। तो नए विद्यार्थी जिन जो अब नए सिरे से खरीद रहे हैं उनको तो कोई इशू नहीं है, एक अपडेटेड किताब मिल गई। जो पुराने विद्यार्थी हैं उनके मन में थोड़ा सा डाउट कहीं पर हो जाता है, लेकिन कोई इतना ज़्यादा भी इशू नहीं है पीजीटी की इत्यादि की आप तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप ऑब्जेक्टिव हल करेंगे दो तीन लोगों के, तो आपको ज़्यादातर सोर्सेज जो जो एक्स्ट्रा पॉइंट इसमें ऐड हुए हैं वो कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कुल मिला के बात यह है कि नए लोगों के लिए तो एक अच्छी बात है जिनके पास पहले से है। और कई लोग, मैं ये भी जानता हूँ कि इससे पहले भी संस्करण आते थे जिसमें एक में आ, आ, जो पिंक कलर है उसका इस्तेमाल दो कलर में आती थी वो बुक, तो वो भी अभी तक पढ़ रहे हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से भी पहले वाले इसमें भी क्वेश्चन आते थे, कोई उन्नीस बीस का फ़र्क आप मान सकते हो। जो पुराने विद्यार्थी वो क्या कर सकते हैं, यदि आपके लिए बिल्कुल ही कोई फ़र्क वाली बात नहीं है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि कई लोग के पास है पैसा, कोचिंग इत्यादि में भी खूब पैसा लगाते हैं किताबों और, तो आप चाहें तो इसको ख़रीद सकते हैं। लेकिन बिल्कुल ही आप ये फील मत करना कि आपके पास मैं अब क्या करूं, ऐसे करने वाली कोई विशेष बात नहीं है कि आप नया एडिशन नहीं लेंगे तो आप कुछ बहुत बड़ा चूक जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। हाँ, ज़रूरी ज़रूरी पॉइंट जो पिछले एग्जाम में आए हैं, उपिंदर सिंह की एक दो अच्छे सोर्सेज में इन्होंने ऐड किए हैं, बुक को अच्छा बनाने का प्रयास किया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो थोड़ा सा इशू पुराने विद्यार्थियों को रहता है पैसों का, उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है। तो कुल मिलाकर ये किताब का तो मैंने पहले रिव्यू किया हुआ ही है। किताब पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर, नेट इत्यादि के लिए अच्छी किताब है, थोड़ी बड़ी है लेकिन इसके अंदर ठीक तरीके से आपको चीज़ें मिल जाती हैं। कोई भी एग्ज़ाम हो आपको इसमें से क्वेश्चन मिलते हैं, अच्छे खासे क्वेश्चन मिल जाते हैं, इसलिए ये किताब रिकमेंड की जाती है। अच्छी किताब है, याद करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि देखो अब ये इस टाइप से जब इसके एडिशन आते हैं तो ये चीज़ें जब इसके अंदर ऐड होती हैं, अब चीज़ें ऐसे जैसे कहीं पर दो पॉइंट ऐड किए, ऐसे ऐड किए, तो एक जो फ्लो होता है उस टाइप की जो आप पढ़ते हैं कई पुरानी किताबें, वैसा तो आपको नहीं मिलेगा फैक्चुअल किताबों में, न तो इसमें मिलेगा, न पप्पू सिंह जी प्रजापति की जो किताब आती है उसमें मिलेगा, क्योंकि ये फैक्ट बेस्ड किताबें हैं, जहाँ से भी फैक्ट मिलते जाते हैं वो टॉपिक्स में ऐड होते जाते हैं, ऐड होते जाते हैं, तो उसको पढ़ने में कोई रुचिकर वाली बात तो इन किताबों में कहीं पर भी आपको नहीं देखने को मिलेगी। लेकिन जो एग्ज़ाम का पर्पज़ है, जिस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और उसमें से आपको ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करने हो तो इस प्रकार की किताबें पढ़नी ही होती हैं और काम भी आती हैं। तो ये किताब PGT, NET JRF, assistant professor के लिए पढ़ी जा सकती है। कितना क्या चेंज हुआ है वो मैंने आपको बताया है। धन्यवाद।